यूटूब एब पर घंटी बजाओ और खबरें अभी तक की हर खबर की अपडेट पाओ भाग को डिफेम करने वाले हैं जिसके चलते ही ये नोटिस भेजा गया है आपको ये भी जानकारी देदें कि नैलो सांसा दूशन चुटाला इसे पहले अपने वकील के जरिए सास्सेमंत्री अनिलविज को नोटिस भिजवा चुके हैं तो लीगल नोटिस पहले भिजवाया तो बड़ी खबर आपको अंबाला से दे रखी हैं दवा घोटाले के आरो पिनेलो सांसा दूशन चुटाला की और से लगाए गये थे हवाला दिया गया था रटी आई का की पांच जिलो में सास्ता विभाग में दवा खरीद और साथी उपकरनों की जो खरीद की गई है उ जाले इसे खबर पर बीजेपी का पक्ष जानेंगे संजे शिर्मा है हमारे साथ हरियाना बीजेपी से फोन लाइन पर जुडेंगे शिर्मा जी बहुत स्वागत है खबर आपी तक पर स्वास्तेमंत्री अनिल्विज की और से सांसा दुख्षन चुटाला को नोटिस भिजवाया गया है सर बताएए सांसा दुख्षन चुटाला ने आरोग लगाये थे स्वास्त द्राजपर वादनिया निल्विजी के उपर उन में को तथ्य नहीं थी जे उसको बड़ा चड़ा कर पेश किया गया था और एक संसा नहीं पैदा करने की कोशिश की गई थी तो उसे अंदर घ्रम पैदा करने करने के लिए उसे तिन सो क्रणों के घटाला कैसा हो गया तो इससे ये थाबित होता था कि जान भूज करके तुसे अंदर चुटाला ने सरकार को बड़ाम करने के लिए भार्ते जंता पालिटी की छवी कराब करने के लिए और उस ये शुरुप से स्री अनिल भीजी के लेकिन बात ये है, जब आरोप ये लगाए गए कि 5 जिलों की RTI में करीब 100 करोड की धांदली हुई है, अगर पूरे ही स्टेट की RTI मिलेगी तो करीब 300 करोड का घोटाला संभावित है, तो इसमें क्या विभाग डिफेम हो जाता के आरोप लगाने से? जै, आरोप लगाव मजप अच्छे में, जो कि आप 300 करोड का घोटाला का घोटाला उसके प्रके प्रकीर को जाइ सब्सक्राव कि भूटाला है, लेकिन जो भी गटाला हो उसके प्रकी प्रटी, जास कर लेकिन आप गटाला है, गचार्दी परकार के खिलाब को जुटा नहीं है और वो केवल संसनी पैदा करने के लिए केवल सुश्या बता हुआ है के स्वास्त विभाग में ब्रस्टाचार हो रहा है और हमारे सांसत दुशन चोटाला जी ने बाकाइदा आर्टी आई से मिली सरकारी जान करी दिए उसके आधार पे एक मामला उठाया होना तो यह चाहिए था कि जो लगातार इमानदारी का डिंडोरा पीटते हैं विज करने के इस इशू को डायलूट करने की कोशिश हो रही है लगातार विज सहाब के जरीए और सरकार के जरीए लेकिन एक बात मुझे जो लगता है मेरा व्यक्तिकत मानना ये है कि विज सहाब मामले को जितना भी डायलूट करने की कोशिश करें आज प्रदेश की जंता ये म आगे मंत्रियों के सरप्रस्ती में, मुख्य मंत्री की सरप्रस्ती में, ये बार प्रदेश की जनता के सामने हर रोज समाचार पत्राप उठा के देखे तो आती रहती है। ये चाहिए था कि आप लोग जाच करवाते आरोपों को जूठे साबित कर देते बजाएड नोटिस भेजने क्या। जूठा आतरा है, हमारा उसकी परसी जनोद है, और तो जाच की वाद हो कर रहे हैं, दिखिए विवाद के अंदर इंडर में ये आरोप लगाए, कि गलत ये कंपनियों को ले दिया गया है, और उनके रेद जाना लिएगे, तो मुझे लगता है कि कहाँ चाहेगे, उसमे र आरोपों में कितनी सच्चाइए है, और अगर उन आरोपों में तो सच्चाइए निकल कर ըहीं आती ये कुछ वादे निकल कर नहीं आती, प्रविन अप्रे जिस नियुक्त पहार गुणाने में यह निपून है इनकी सरकारों के समय क्या होता रहा और इनके मेताओं ने इनके सुप्रीमों ने इनके पुख्यों ने किस तरह से बंदरबाद की अपने लोगों वाकि भी वह तो इस तरह के ब्यानवाजी आप तुनी प्रविन अप्रे जिए तो यह आतरा 300 से भी कहीं उपर जाएगा और यह बात इस बात से साबित होती है कि बार बार जाच की बात करने वाले लोग स्वतंतर एजन्सी से जाच क्यों नहीं करवाते आप जाच करवाएए जाच करवाएए किसी सिटिंग जनता के सामने सच्चाई आ जाएगी फरक यह है कि जाच की आच कहीं इन बड़े लोगों के साथ तक ना पहुंच जाए इसलिए मामले को डायूज करने की कोशित है और बात जब हमारे नेताओं के करते हैं तो इनको समझ लेना चाहिए हमारे नेताओं पे कोई ब्रस्ताचार का आरोप नहीं है इस बात को यह समझ ले अनियमी तताओं का आरोप है ना अनियमी तताओं की अगर थी भी धांगली थी क्या सिर्फ कैग से आउडिट करवाए जाना काफी रखेगा कि कैग आपको बता देगा कि अगर खर्च किया गया सभी गलत किया रहे जाने पर इतना विश्याट कर लिया जाए जाए सद्पाल कि खर्च को मानते हैं ना केंग की रिपोर्ट को मानते है नहीं अपनी प्रकास निक भातicon क्यी जी जी कि इनोंने कि रिपोर्ट मैं कि रिपोर्ट को मानने से इनकार किया अगर जीरो टॉलरेंस का दम भरना ही है संदेश अरवाजी बहुत सरल सवाल है पबलिक भी समझना चाहती है कि सचाई किसमे है दुशन चोटला जो कह रहे है उसमें अस्वास समंत्री तो सीबियाई जांच करवा लीजिए हाई कूट के सिटिंग जट से जांच करवा लीजिए जो की विपक्ष की इनेलो की मांग है पार्तिय जंता पार्तिय की सरकार ना किसी को बचाएगे और किसी भी जांच की जरूरत होगी तो जरूर कराएंगे पार्तिय की सरकार इमांदार सरकार है यह भाई बतीजा वाड़ी खेत्रबाद वाड़ी सरकार होगी जंता को भी मोका दोगे यह बोलने का चली आप तोनों को अपना अपना पक्ष ठीक लगेगा एक और विपक्षी पार्टी हर्याना में कॉंग्रेस वो क्या सोचती है इस मसले को लेकर वो भी जानती है रंजीता वहता हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़ी है रंजीता जी बहुत स्वागत है आपका पहले दुशन चुड़ाला नोटिस भेजते हैं उसके बाद अनिल्विच आप नोटिस भेजते हैं कॉंग्रेस का क्या स्टेंड है इस नोटिस नोटिस का जो ये पूरा लीगल गेम एक चल रहा है उसमें देखिए पहली बात तो दोनों ही कदावर नेता है और इस तरीके की बाते की जाती हैं दोनों ही पार्टियों को शोबा नहीं देती आज में मुद्दा ये है कि आम जन की सुनवाई कैसे हो और जो गोटाले हो रहे हैं वो कैसे उजागर हो अगर आप एक दुसरे की उपर चीटा कशी करते रहेंगे तो आगे चलकर आप किस तरीके से लोगों को न्याय दे पाएंगे जहां तक अनिल विद्जी की बात है तो बड़े-बड़े करते थे और बाकी की डिपार्टमेंट में जो है वो इंटर फेरंस करते थे आज उनकी डिपार्टमेंट के उपर है तो वह वाजब है कि उनको से जवाब देना को अपना प्रापक्षर स्वाभावित तौर पे ठीक लगेगा रंजीता जी क्या लोक्तंत्र में आरोप लगाया जाना फिर खुद ही जाच कर ली जाए कि इतने करोड का घोटाला हुआ यह सोचके आरोप लगाया जाएं अन इतने का नहीं इतने का हुआ है तो गोटाला तो हुआ है जनाम आप टैंक्यों पे चाड़ को बार बार उजागर करते हैं तो आपकी दिपार्टमेंट में ऐसा गोटाला होता है तो आप उसको सविकार किते इस खिटा कशी के अंदर की एक नोटिस वो बेज रहे हैं उधर जब तक आप इसका जवाब नहीं देंगे अगर द्वाईयां 2.90 पैसे की चीज आप 29 रुपे में बेशेंगे आज आज 80 पैसे की चीज आप 5 रुपे में बेशेंगे तो कहीं न कहीं को दुखता है कि उनके टेक्सपेर का पैसा जो कि आप जैसा की दाश से लगना चाहिए लेकिन यह क्लियर है कि उन्हों ने जो विजशाब को नोटिस देजा है विजशाब या तो माभी मांगे या पर पोड़ में जवाब देना पड़ेगा दूसरी चीज देखिए विपक्षी पार्टी होने के नाते हमारा करतव्य है के परदेश में जो अन्मिक्ताइं हो रह साथ कुछ कंपनी जो एक्जिस्टी नहीं कर रही है जब यह बाते मान रहे हैं तो यह क्यों नहीं मानते के साफ ब्रस्ता चार हुआ है घुटाला हुआ है मिश्पक्ष का एक आखिरी रास्ता और आखिरी समाधान हो सकता है जनता को समझाने के लिए ऑखिर करना चाहिए लेकिन संजनीफ पढ़ना के वल शुटर ने के लिया अनाप शनाप आप वोलना केवल जूट की राजिनीटी को इस बिए करीब 1400 करोड का वो बजट है उसको भी डाइरे में लीजिए उसके बाद जांच करवा लीजिए तस्वीर साफ हो जाएगी बात है कि अपॉट करण दुटा रही है गृट विड़ी तन ऐसको नहीं कि आपि अंडी प्रफिया है ईनलो भी धिर अई उसके बात रही है रजिता जी आखरी जवाब ये दीजिए क्या कॉंग्रेस को लगता है कि संसर दुशन चुटाला किसी तरहां कि संसर नी फैला रही है आखड़े को बढ़ा करके यो कि भीजेपी का बखिश है बिल्कुश बिल्कुश झाल झाल